आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो को पूरा ही सुनें। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, अगर हरी सब्ज़ी बासी लग रही है तो ठंडा पानी में थोड़ा सा नींबू डालकर दो घंटे के लिए उसे रख दें। निकलने पर सब्ज़ी ताज़ा लगेगी। नंबर टू, कद्दू के बीज खाली पेट खाने से शरीर में खून की कमी नहीं होती है। नंबर थ्री, नाशपाती में फाइबर होता है जो कब्ज और अपच को ठीक करने में मदद करता है। नंबर फोर, पान के पत्तों को पानी में उबालकर पीने से छाती का कफ दूर होता है और खांसी में भी राहत मिलती है। नंबर फाइव, नहाने के बाद सोने आ, सोने से दिमाग कमज़ोर होता है, इसलिए नहाने के बाद सोना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, यदि आप जब भी नहाए हैं तो उसके बाद तुरंत नहीं सोना चाहिए, क्योंकि आप नहाने के बाद सोएँगे तो आपका दिमाग जो है वो कमज़ोर होने लगेगा। नंबर सिक्स, पेट यदि पेट फूलता है तो अदरक का रस निकाल कर उसमें थोड़ी सी हींग, काला नमक मिलाकर हल्का गर्म करके पिला दिया जाए और ऊपर से गर्म पानी पिला दिया जाए तो तुरंत ही राहत मिलती है। नंबर सेवन, भोजन के तुरंत बाद पानी से 103 तरह के रोग हो जाते हैं। खाना पचाने में देरी हो सकती है, इसलिए खाने के एक घंटे बाद ही पानी पीना चाहिए। नंबर एट, सुबह गर्म पानी पीना चाहिए। कम से कम एक गिलास पानी ज़रूर पिए। गर्म पानी की वजह से बेहतर ब्लड सर्कुलेशन होता है। फ्रेंड्स, हम जब भी उठ रहे हैं मॉर्निंग में, हमें एक से दो गिलास गर्म पानी अवश्य पीना चाहिए। यह हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। नंबर नाइन, पेट में कोई भी बीमारी हो तो मसूर की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें, इससे पेट की बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं। नंबर टेन, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल तेल में आंवला पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में मसाज करने से बालों की लंबाई दो गुना तेज़ी से बढ़ती है। नंबर इलेवन, फ्रिज में ब्रेड को रखने से बचना चाहिए। खुले में सामान्य तापमान पर ब्रेड रखने से अधिक समय तक चलती है, लेकिन फ्रिज में ख़राब होने का खतरा बना रहता है। फ्रेंड्स, हमें ब्रेड को बाहर ही रखना चाहिए, फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। बाहर रखेंगे खुले तापमान में तो आपकी ब्रेड अच्छी चलेगी, वरना फ्रिज में रखेंगे आप तो वो उसका ख़राब होने का खतरा बना रहता है। नंबर ट्वेल्व, अगर आपके घर में टमाटर नहीं है तो आपके लिए यह एक है काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। टमाटर का सीज़न ख़त्म होने या फिर टमाटर ख़त्म होने पर आप ग्रेवी में टमाटो केचप या सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं।
नंबर थर्टीन, खीर बनाने के लिए हल्के बर्तन का इस्तेमाल न करें। ऐसा करने से खीर तली में चिपकने लगता है और खीर का स्वाद खराब हो जाता है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये टिप्स अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही वॉच करें, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। नेक्स्ट टिप्स देख लेते हैं नंबर फोर्टीन। अगर आप मसाले में दही डालने का सोच रही हैं तो दही को अच्छी तरह से फेंट लें और धीरे धीरे मसालों में दही मिलाते हुए चलाएँ। नंबर फिफ्टीन, सब्जियों के छिलके को जितना पतला हो सके उतना छीलें। ज़्यादा सब्जियों के छिलकों को नहीं उतारना चाहिए। नंबर सिक्सटीन, घर में तैयार अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट को लंबे समय तक सही रखने के लिए इसमें एक टेबल स्पून गरम तेल और नमक मिलाकर रखें। इससे आपका ये पेस्ट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। नंबर सेवनटीन, दूध में आटा गूंथ कर चपाती, पराठे या पूड़ी बना सकते हैं, अधिक खस्ता व स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर एटीन, हरी मिर्च को अधिक समय तक ताज़ा रखने के लिए उनकी डंडी तोड़कर रखें। नंबर नाइनटीन, दूध में एक चुटकी खाने का सोडा मिलाने से दूध जल्दी ख़राब नहीं होता है। नंबर ट्वेंटी, साबूदाने की टिक्की बना रही हैं तो उसमें एक ब्रेड का टुकड़ा भी मिला दें, इससे टिक्की फटती नहीं है और स्वादिष्ट भी बनती है। साबूदाने की टिक्की फ्रेंड्स यदि आप बना रहे हैं तो उसमें आप एक ब्रेड का टुकड़ा ज़रूर डालें, इससे टिक्की आपकी फटती नहीं है। नंबर ट्वेंटी वन, बेसन का चीला नरम बनाना चाहती हैं तो थोड़ा ताज़ा दही मिलाएँ। नंबर ट्वेंटी टू, अगर हम कटा हुआ सेब फ्रिज में रख देते हैं तो जल्दी से काला पड़ जाता है। ऐसे में ठंडे पानी में नींबू डाल, नमक डालकर सेब को भिगा कर रखें। ऐसा करने से काफ़ी टाइम तक सेब ख़राब नहीं होगा। नंबर ट्वेंटी थ्री, अगर सब्जी उबालते वक्त कुकर काला पड़ जाए तो उसमें नमक और नींबू काट कर डाल दें, कुकर काला नहीं पड़ेगा। फ्रेंड्स, यदि आपका कोई भी सब्जी बनाते समय कुकर काला पड़ गया है तो आप उसमें नमक डालिए, नींबू काट कर डालिए और कुकर को साफ़ कर लें, इससे आपका कुकर काला नहीं पड़ेगा। नंबर ट्वेंटी फोर, एक बार आटा गूंथ लेने के बाद अंत में घी डालकर उसे दोबारा गूंथ लें, इससे आटा जल्दी सूखता नहीं है। नंबर ट्वेंटी फाइव, चावल पकाने के दौरान उबालने, उबलते पानी में नींबू का रस मिला दें, इससे चावल खिले खिले सफ़ेद और टेस्टी बनेंगे। नंबर ट्वेंटी सिक्स, प्याज को फ्राई करने के दौरान उसमें हल्की सी चीनी मिला देने से वे जल्दी ब्राउन हो जाती है। नंबर ट्वेंटी सेवन, चावल बनाने के बाद बचे हुए पानी मांड में नींबू का रस मिला लें। इस, अब इसे बालों में लगाएँ, आधा घंटे तक रखें और फिर सिर धो लें। आपके बाल चमकदार और मुलायम हो जाएँगे। फ्रेंड्स, जो चावल का आप जो मांड बचा हुआ है आप उसमें नींबू मिला दें, नींबू का रस मिला दें, इसे अपने बालों पर लगाएं, आधे घंटे तक लगा रहने दें। उसके बाद आप इस सिर को धो लें, फिर आपके बाल चमकदार और मुलायम बन जाएंगे। नंबर ट्वेंटी एट, सरसों के तेल को हल्का सा गर्म करके सिर की मालिश करने से बाल काले, लंबे और घने हो जाते हैं। नंबर ट्वेंटी नाइन, मेथी दाने का इस्तेमाल करने से सीने की तकलीफ और बलगम बनने जैसी बीमारी दूर होती है। नंबर थर्टी, जहाँ पर चोट लग जाए तो वहाँ पर बर्फ़ के टुकड़े को लगा लें, खून, इससे खून बंद हो जाता है। फ्रेंड्स, जहाँ पर आपके चोट लग गई है तो आप वहाँ पर बर्फ़ के टुकड़े से सिकाई कर लें, यानी कि लगा दें, इससे खून जो निकल रहा है वो बंद हो जाता है। नंबर थर्टी वन, स्किन टाइट करने के लिए मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर थर्टी टू, सुबह सुबह उठकर बासी मुंह नीम के पत्ते खाने से बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। नंबर थर्टी थ्री, गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दे की बीमारी नहीं होती है। नंबर थर्टी फोर, यदि आप मुंह की बदबू से परेशान हैं तो रात को सोने से पहले मुंह में एक इलायची रख लिया करें, इससे मुंह की बदबू नहीं आती है। नंबर थर्टी फाइव, यदि बहुत खांसी, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो गुड़ को टॉफ़ी की तरह चूसने से खांसी में आराम मिलता है। फ्रेंड्स, यदि आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो गुड़ को आप जैसे टॉफ़ी चूसते हैं उस तरीक़ा से चूस लीजिए, आपकी खांसी में आपको बहुत आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, आपको ये आज की थर्टी फाइव टिप्स कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियोस मेरी यहीं तक की थी।